पंद्रह साल लंबे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट का आपका करियर है और दिसंबर 2018 में आपने पॉलिटिक्स में एंट्री कर दी, तो आपकी नजर में बेहतर क्या है, पॉलिटिक्स या क्रिकेट?
अच्छा, आपने पहले ही बहुत मुश्किल सवाल पूछ लिया।
गुगली डाल दी है।
देखिए, मैं कहीं ना कहीं प्रोफेशन से तो क्रिकेटर हूँ, क्योंकि मैंने क्रिकेट में ज़्यादा लंबा समय बिताया, लेकिन कहीं ना अगर दिल से अगर आप पूछें, पॉलिटिक्स मैंने इसलिए ज्वाइन करी थी, और ये मैंने पहले भी बोला है, बहुत ये सवाल मुझसे पूछा गया है कि मैंने पॉलिटिक्स क्यों ज्वाइन करी। देखिए, मैं ना कोई सोशल मीडिया का सेंसेशन नहीं बनना चाहता था। हमारे देश में अनफॉर्चुनेटली कोई भी चीज़ होती है, कोई भी इवेंट होता है, तो लोग सिर्फ कमरे में बैठ के उसके बारे में ट्वीट करते हैं। लेकिन अगर आप में दम है कि ज़मीन पे उतर के जिस तरीके से आप देश को देखना चाहते हैं उस तरीके से आप ज़मीन पे उतर के अगर देश को आगे लेके जाने की आप में हिम्मत है, तो वो एक कारण था कि मैंने पॉलिटिक्स ज्वाइन करी थी, क्योंकि जो मेरा भाव देश के प्रति है वो मैं दिखाना चाहता था लोगों को, और मैं काम करके दिखाना चाहता था, ऐसे नहीं कि एसी कमरे में बैठ के या फिर कोई ट्वीट करके या अपने फॉलोअर्स बढ़ा के।
ये आपने एक, एक दिलचस्प बात बोली, लेकिन अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें तो दिल्ली का तापमान तो बहुत बढ़ा हुआ है और उसका असर हमें राजनीति में भी दिख रहा है, पॉलिटिक्स में भी दिख रहा है। आपने एक, एक अभियान शुरू किया है, झूठा कहीं का अभियान छेड़ दिया अरविंद केजरीवाल के खिलाफ, क्यों?
देखिए, मैं, मेरे को चार साल हुए हैं पॉलिटिक्स में, लेकिन वादे जो आठ साल पहले दिल्ली की जनता के साथ किए गए थे वो वादे मैंने नहीं किए थे, वो दिल्ली के मुख्यमंत्री ने किए थे, वो और ऑन रिकॉर्ड है, इसमें कुछ छुपा नहीं है कि सौ स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल दिल्ली को लंदन, पेरिस, न्यूयॉर्क, पता नहीं क्या-क्या वादे किए गए थे। आप मुझे बताइए, आप कहते हैं कि दिल्ली में एजुकेशन में क्रांति आई है, तो फिर आंकड़े क्यों नहीं देते? आप ये बताइए, आपने पिछले आठ साल में कितने स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल खोले हैं? जब आप उनसे ये सवाल पूछते हैं तो उनके पास जवाब नहीं होता,
एक, एक सवाल इसलिए मैं पूछ रहा हूं कि वैसे तो आप बड़े शांत रहते हैं, लेकिन केजरीवाल जी का नाम आते ही आप गुस्सा आ जाता है आपको,
क्योंकि दिल्ली मेरे दिल में बसती है। मैं दिल्ली में पैदा हुआ, मैंने दिल्ली में पढ़ाई करी, मैं दिल्ली के लिए खेला, जितना मैंने नाम कमाया, चाहे वो अच्छा कमाया बुरा कमाया, जो भी मैंने देश के लिए किया वो दिल्ली की बदौलत किया। और कहीं ना कहीं मुझे याद है जब पहली बार दिल्ली के मुख्यमंत्री इलेक्शन लड़ रहे थे, और ये शायद बहुत बार आम आदमी पार्टी इसको बोलेगी भी और चलाएगी भी कि मेरी म-, मेरी मदर ने भी उनको वोट दिया था, मेरी मदर को भी ये लगता था कि शायद एक ऐसा व्यक्ति आ रहा है जिसने जो प्रॉमिस किया वो फुलफिल करेंगे,
तो अब आपकी मदर क्या कहती हैं?
जो दिल्ली की जनता कहती है।
मैं एक तस्वीर दिखाना चाहता हूं, वो आप तस्वीर, आप भी उस तस्वीर में मौजूद हैं, दिल्ली के एलजी भी मौजूद हैं, वो तस्वीर स्क्रीन पे आएगी, वो तस्वीर को प्ले कर लेते हैं। ये तस्वीर आ रही है, अब आप देखिए इस तस्वीर में क्या हो रहा है। आप पीछे खड़े हैं, अरविंद केजरीवाल खड़े हैं और एलजी साहब खड़े हैं। एलजी साहब उनको हाथ से पीछे कर रहे हैं और इसी कार्यक्रम में आप भी दिख रहे हैं व्हाइट शर्ट में।
मैं ये जो क्रेडिट वॉर है ना, ये इस देश को आगे लेके कहीं नहीं जाएगी, ना दिल्ली को आगे लेके जाएगी कि ये मैंने बनाया है, आपने बनाया है, किसने बनाया है। क्रेडिट का मतलब आपने एक चीज़ बना दी ना, तो लोगों को उसकी तारीफ करनी चाहिए। आप अपने मुंह खोल खोल के उसकी तारीफ करेंगे, देखिए जी हमने बनाया साढ़े चार सौ करोड़, साढ़े चार सौ करोड़ की यूनिवर्सिटी आपने चालीस करोड़ रुपए दिए और आपने बनाए।
वो कह रहे हैं हमने बनाया है ये।
जब कभी ऐसी चीज़ हुई है तो ये अंत बहुत पास है इस चीज़ का।
आप कह रहे हैं अंत बहुत पास है, लेकिन केजरीवाल भावुक भी हो गए थे मनीष सिसोदिया को याद करके। वो तस्वीर मैं दिखाना चाहता हूँ, वो काफ़ी रोए, आ, मतलब इमोशनल हो गए और उन्होंने बोला कि मुझे आज मनीष सिसोदिया की याद आ रही है। ऐसा आप लोगों ने क्या कर दिया है कि वो भावुक हो गए हैं? वो क्लिप देख लेते हैं, ऑडियो प्ले करिए जरा इसका। जी जी, हल्का एम्बियंस हम सुन सकते हैं जिसमें केजरीवाल की आंखों में आंसू है। ऐसा क्या कर दिया आप लोगों ने, उनको रोना पड़ रहा है?
काश ये इसी तरीके से रोते जब इन्होंने मेरे अगेंस्ट एलिगेशन लगाई थी, जब मैं अपना इलेक्शन कैंपेन में, जब मैं पॉलिटिक्स में आया ही आया था, और आप सब जानते होंगे किस तरीके की एलिगेशन लगाई थी। और जो एजुकेशन मिनिस्टर है आज दिल्ली की, उन्होंने एलिगेशन लगाई थी कि मैंने कोई पैम्फलेट फैलाया था और हाँ, और उससे दो महीने पहले मुझे पद्मश्री का अवार्ड मिला था और दो महीने बाद मेरे ऊपर क्या क्या एलिगेशन लगी थी।
आतिशी मार लेना जी।
काश दिल्ली के मुख्यमंत्री उस तरीके इस तरीके से उस दिन भी रोए होते।
पर बीजेपी ने क्या ऐसा कर दिया है, नरेंद्र मोदी की सरकार ने ऐसा क्या कर दिया कि इनको रोना पड़ रहा है?
देखिए, करप्ट लोगों की जगह सिर्फ जेल में, और वो कोई भी हो और वो किसी भी पार्टी का हो। एक्साइज पॉलिसी आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, दिल्ली की जनता भी जानती है और इस देश की जनता भी जानती है।
लेकिन अरविंद केजरीवाल तो कहते हैं कट्टर ईमानदार ईमानदार है मनीष सिसोदिया, भगत सिंह है मनीष सिसोदिया।
मैं आपको देखो, मैं आपको बताता हूँ एक्साइज पॉलिसी एग्जैक्ट क्या है। यहाँ पर यूथ भी बैठा है। एक्साइज पॉलिसी लेके आने का मतलब सिर्फ ये था कि दो परसेंट से बारह परसेंट कमीशन बढ़ाने का सिर्फ मकसद ये था कि आप पैसे कमा के पंजाब में, गोवा में, बाकी स्टेट्स में इलेक्शन लड़ सको। अगर आप इतने ही साफ सुथरे थे, अगर आप इतने ही भगत सिंह जी को अपना आदर्श मानते हो, तो फिर वो एक्साइज पॉलिसी वापस क्यों ली गई? हमने तो सिर्फ एक सवाल पूछा था, कहीं अगर सच होता है तो उस चीज़ को वापस नहीं लिया जाता ना। आपने एक्साइज पॉलिसी वापस ली, आपके दो मिनिस्टर जेल में बैठे हैं और अगर अभी तक बेल नहीं मिल रही, कोर्ट तो इंडिपेंडेंट है, कोर्ट तो फेयर है, जुडिशरी तो फेयर है, उसके बावजूद आपके जो डिप्टी सीएम थे उनको अभी तक क्यों नहीं मिल रही है bail? Open and shut case है, जब पैसा कमाया है, गलत तरीके से पैसा कमाया है, तो फिर जगह आपकी सिर्फ तिहाड़ जेल में ही है।
अरविंद केजरीवाल ने अपने घर में 45 करोड़ रुपए खर्च करे और फिर कहा गया कि ये सब बीजेपी जो है ये मैन्युफैक्चर्ड आरोप लगा रही है। क्या कहना चाहते हैं, सच्चाई आप ही बता दीजिए।
देखिए, चाहे वो 45 करोड़ रुपए हो या साढ़े चार करोड़ रुपए हो, सवाल
अजय माकन तो कहते हैं 171 करोड़ लगाए हैं।
चाहे एक करोड़ रुपए लगाए हो, सवाल पैसे का नहीं है, सवाल वक्त का है, टाइमिंग का है।
जी।
जिस वक्त दिल्ली की जनता कोरोना की वजह से, कोविड की वजह से घर घर भटक रही थी, उस वक्त पे अगर आपके दिल में थोड़ी सी भी इंसानियत या फिर इमोशन है दिल्ली के प्रति और इस देश के प्रति, तो आप ये कह सकते थे, आपका एक बेसिक अगर आपके इमोशंस हैं तो आप खुद खड़े होकर कह सकते थे ये जो रेनोवेशन है ये आप चार साल बाद भी कर सकते हैं। अभी जो पैसा लग रहा है चाहे वो एक करोड़ रुपया हो,
हो सकता है पीडब्ल्यूडी वगैरह ने जबरदस्ती कर दिया हो।
कोई चीज़ ज़बरदस्ती होती है, मेरे घर में कोई ज़बरदस्ती घुस के रेनोवेशन तो करा नहीं सकता। मेरे बंगले में तो आज तक कोई रेनोवेशन नहीं हुई। आप जाके देख सकते हैं मेरे बंगले में कि किस तरीके की रेनोवेशन हुई है, आप खुद अपनी आंखों से देख सकते हैं।
वैसे आप तो देश विदेश घूमे हैं, कभी आठ लाख का पर्दा देखा है आपने? मतलब मैं जानना चाहता हूं आपसे। आप इंटरनेशनल क्रिकेट खेले, बहुत अच्छी अच्छी जगह पे भी रुके होंगे, मतलब कभी देखा आठ लाख का पर्दा, खुल खुल जा सिम सिम टाइप का दरवाजा?
देखिए अगर आप देखिए ये अपने आप को आम आदमी पार्टी कहते थे, आम आदमी कहते थे अपने आप को, ये याद रखना बहुत ज़रूरी है। ये जब राजनीति में आए थे तो इन्होंने ये भी वादे किए थे कि ना हम घर लेंगे, गाड़ी लेंगे, ना बंगला लेंगे। ये वही लोग हैं। सच्चाई ये है कि दिल्ली उनके लिए सिर्फ एक मिल्किंग काउ की तरह है।
पहले ये तो अब नेतागिरी की बात थी, अब थोड़ी क्रिकेटगिरी की बात कर लेते हैं। आप आईपीएल की लखनऊ सुपर जायंट्स के मेंटोर हैं, क्या आप मानते हैं कि आईपीएल ने क्रिकेट की तकदीर और तस्वीर को दोनों को बदला है?
जी हाँ बिल्कुल। एक क्रिकेटर का टेन्योर सिर्फ पैंतीस या छत्तीस साल तक का ही होता है। हम बॉलीवुड की तरह या फिर पॉलिटिशियंस का की तरह नहीं है जो अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे साल तक काम करते हैं, जो साठ साल सत्तर सत्तर साल तक एक्टिंग करते हैं। पैंतीस साल की उम्र में सिर्फ पंद्रह ही लोग इंडिया के लिए खेलते हैं, बाकी लाखों बच्चे, हज़ारों बच्चे खेलते हैं क्रिकेट। तो उनके लिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी कितनी इंपॉर्टेंट है, उनको भी अपना घर परिवार माँ बाप को देखना है। आईपीएल ने वो प्लेटफॉर्म, वो फाइनेंशियल सिक्योरिटी उन बच्चों को दी है।
थ्योरी होती है कि इंडिया की परफॉर्मेंस इफेक्ट हो जाती है जब दो महीने आईपीएल खेलते हैं, उसका असर Team India की परफॉर्मेंस पे पड़ता है, तो उस क्रिटिक्स, उस क्रिटिकल अप्रोच को आप कैसे देखते हैं?
उस क्रिटिकल अप्रोच को शायद ये बहुत लोग नहीं बोलेंगे और मेरे को बोलना चाहिए क्योंकि मुझे लगता है यही सच्चाई है और ये सच दुनिया के सामने आना चाहिए।
जी।
हमारा देश टीम ऑब्सेस्ड देश नहीं है, इंडिविजुअल ऑब्सेस्ड देश है। हम इंडिविजुअल्स को अपनी टीम से बड़ा मानते हैं। बाकी देशों में चाहे इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड में टीम बड़ी है, इंडिविजुअल बड़ा नहीं है। और ये जो सारे स्टेक होल्डर्स हैं ना इंडियन क्रिकेट के, ब्रॉडकास्टर से लेके मीडिया से लेके सबसे लेके, अल्टीमेटली अनफॉर्चुनेटली ये एक पीआर एजेंसी बन के रह गए हैं, ब्रॉडकास्टर्स नहीं हैं ये। सिर्फ तीन लोगों को पूरा दिन दिखाएंगे, आपने पचास रन बनाए, मैंने पचास रन बनाए, पूरा दिन अगर आप मुझे दिखाएंगे तो सारी जनता को ये लगेगा मैं ही स्टार हूँ।
आपको क्या बोला जाएगा कि आप बड़े अंडररेटेड खिलाड़ी हैं। अंडररेटेड किस, कौन बनाता है? अंडररेटेड ब्रॉडकास्टर ही तो बनाता है, सोशल मीडिया ही तो बनाती है, एक्सपर्ट ही तो बनाता है। अगर मैं मेरे बारे में पूरा दिन बोला जाए और आपके बारे में, आपकी परफॉर्मेंस के बारे में नहीं बात करी जाए तो आप ऑटोमेटिकली अंडररेटेड हो जाएंगे। आपने भी उतनी मेहनत करी है जितनी मेहनत मैंने मेहनत करी है। अगर आप, अगर आपकी परफॉर्मेंस को आपको क्रेडिट नहीं दिया जाएगा तो हमेशा आप अंडररेटेड ही रहेंगे और ये सबसे बड़ी सच्चाई है। और तभी हम आगे जाके बहुत लंबे समय से अभी तक आईसीसी टूर्नामेंट इसलिए नहीं जीते क्योंकि हम इंडिविजुअल्स के साथ इतना ज़्यादा ऑब्सेस्ड हैं।
जो मच अवेटेड सवाल है मैं उस पर आऊँगा थोड़ी, थोड़ी देर के अंदर, लेकिन आपकी अब मैं एक जो ये अगला सेगमेंट है उसमें मैं आपको छह खिलाड़ियों की तस्वीर दिखाऊंगा और आपसे जानने की कोशिश करूंगा, वो दो सेट में आएगी कि आपको इनमें से कौन लगता है जो इंडिया खेल सकता है।
मुझे लगता है तिलक वर्मा के पास एबिलिटी है और तिलक वर्मा, मैं उस उनको जानता नहीं हूँ किस तरीके के इंडिविजुअल है, लेकिन जितना थोड़ा बहुत मैंने आईपीएल में सुना है कि बहुत हार्ड वर्किंग है और जिस तरीके से उनमें काबिलियत है, अगर वो मेहनत करते रहेंगे, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर वो अपना सर ग्राउंडेड रखेंगे, अपने आप को ग्राउंडेड रखेंगे, तो उनके पास एबिलिटी है कि वो आगे जाके इंडिया खेल सकते हैं।
तो शुभमन गिल आने वाले दिनों में गौतम गंभीर, गौतम गंभीर बन सकते हैं?
नहीं, आप शुभमन गिल को कुछ भी बनने की ज़रूरत नहीं है, उनको शुभमन गिल ही बनने की ज़रूरत है।
जी।
और मैं कभी भी ये नहीं मानता, ये सवाल पहले भी हमारे टाइम पे भी पूछा जाता था कि क्या ये अगले युवराज सिंह बन सकते हैं, क्या ये अगले जहीर खान बन सकते हैं। किसी को कुछ बनने की ज़रूरत नहीं, आप सिर्फ अपने आप को जो आप खुद हैं आप वही बन जाएं, वो बहुत बड़ी चीज़ है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए अगली अगली आ, अगली आ, आ, तीन तस्वीरें आ गई है, ऋतुराज गायकवाड़, रिंकू सिंह और यशस्वी जायसवाल।
मेरा मानना है यशस्वी जायसवाल को इंडिया की टी ट्वेंटी टीम में होना चाहिए और सिर्फ एक टूर्नामेंट के लिए नहीं, अगले वर्ल्ड कप के लिए भी।
अगले वर्ल्ड कप के लिए भी। और रिंकू सिंह की कहानी बड़ी इंस्पायरिंग है, कुछ बताना चाहें आप?
देखिए, इंस्पायरिंग है और उन्होंने प्रदर्शन भी बहुत अच्छा किया, लेकिन वक्त दीजिए, एक सीज़न में किसी को सिलेक्ट मत कीजिए, उनको जाके डोमेस्टिक सीज़न में रन बनाने दीजिए, अगले सीज़न में फिर आईपीएल में रन बनाने दीजिए और फिर उनको अगर आप देखते हैं कि वो उतना कंसिस्टेंटली बनाते हैं रन, तब उनको इंटरनेशनल क्रिकेट में सोचिए। हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या होती है कि हम दो महीने आईपीएल को इतना सीरियसली ले लेते हैं, जो भी अच्छा करता है इसको इंडिया खिला दो। यशस्वी जायसवाल ने सिर्फ आईपीएल में अच्छा नहीं किया, डोमेस्टिक क्रिकेट में 200 बनाए, 300 बनाए, वनडे क्रिकेट में 200 बनाए विजय हजारे में। तो ये जो, ये जो आईपीएल में किया है ये सिर्फ आइसिंग ऑन द केक था, इसलिए यशस्वी जायसवाल को तीनों इनफैक्ट फॉर्मेट में होना चाहिए।
चलिए मेरा अगला सवाल ये है कि एक तो ऑफिशियल ट्रोलिंग होती है, एक अनऑफिशियल ट्रोलिंग होती है। ऑफिशियल ट्रोलिंग मैं बोलता हूँ जिसमें हम देखते हैं कई बड़े बड़े लोग ट्रोल करते हैं किसी व्यक्ति को। मैं हमने लेटेस्ट देखा नवीन उल हक को ट्रोल किया गया, उस हद तो तब हो गई जब शुभमन गिल की सिस्टर को ट्रोलर्स ने ट्रोल किया। What you have to say on that?
That's a very very valid question, that's a very important question as well. और ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए, मैं बहुत स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ कि आगे आने वाले समय में अगर इस देश में जो सबसे सबसे बड़ा बड़ा कारण बनेगा यूथ का डिप्रेशन का, वो है सोशल मीडिया।
अगर यूथ डिप्रेशन में जाएगा तो वो सोशल मीडिया है और कोई इसके बारे में बात नहीं करेगा। वो चीज़ सच नहीं है जो खरीदी जा सके। आप ट्रोल्स खरीद सकते हैं, आप फॉलोअर्स खरीद सकते हैं, आप बॉट्स खरीद सकते हैं, तो जो चीज़ बिकाऊ होती है वो सच कैसे हो सकती है? सोशल मीडिया पे अगर आप रहना चाहते हैं आप रहिए, मैं मना नहीं, मैं मना नहीं कर रहा कि आप सोशल मीडिया पे मत रहिए लोकल, लेकिन सोशल मीडिया को अपनी ज़िंदगी का पार्ट मत बनाइए। आपके
आपको बुरा लगा जब शुभमन गिल की सिस्टर को ट्रोल किया गया, जब नवीनुल हक के साथ ये हुआ? You felt bad?
देखिए, I feel bad for everyone, not only Shubman Gill, not only Naveen ul Haq, for everyone. जो ट्रोल कराते हैं उनके लिए भी और जो ट्रोल होते हैं उनके लिए भी, क्योंकि जो ट्रोल करवाते हैं वो भी एक दिन ट्रोल होंगे। मैं पैसे खर्च करके, बहुत बार ये सवाल मुझसे पूछा गया है अमीश जी, और ये बहुत वैलिड सवाल है, इसलिए शायद मैं थोड़ा वक्त लूँगा कि आप क्यों नहीं सोशल मीडिया पे पैसे खर्च करते और लोगों को ट्रोल कराते या लोगों के लिए नैरेटिव क्रिएट करते।
जी जी।
और शायद मैं बहुत लोगों से ज़्यादा पैसे खर्च कर सकता हूँ जो लोग इस तरीके से पैसे खर्च करते हैं ट्रोल करवाने के लिए या दूसरे की इमेज ख़राब करने के लिए, मैं कर सकता हूँ, लेकिन मैंने अपनी ज़िंदगी सच पे जीने का प्रॉमिस किया। हम पाँच, पाँच, पाँच हज़ार लोगों को रोज़ अगर एक रुपये में खाना खिलाते हैं तो उसकी कॉस्ट है। अगर मैं वो पाँच हज़ार लोगों का खाना बंद करके वही पैसा सोशल मीडिया पे लोगों को ट्रोल या अपनी इमेज बेहतर करने के लिए लगा दूँ तो शायद आज मैं भी उसी तरीके का ब्रांड होता। लेकिन मेरे लिए वो पाँच हज़ार लोग जो भूखे हैं उनका पेट भरना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मेरे घर में दो छोटी बच्चियाँ हैं।
जी।
कल जब वो बड़ी होंगी तो उनको ये बोला जाएगा, अगर उनसे ये पूछा जाएगा कि आपके फादर किस तरीके के व्यक्ति थे, तो उनको खड़ा होकर ये बोलने में हिम्मत होनी चाहिए कि वो रोज़ पाँच हज़ार लोगों को खाना खिलाते थे, पाँच हज़ार लोगों को ट्रोल नहीं कराते थे।
एक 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 ये आपने बहुत स्ट्रांग मैसेज दिया है। अगर आप आपके पास पैसे ज़्यादा हैं तो आप ट्रोल मत कराइए, लोगों को खाना खिला दीजिए। लेकिन एक समस्या बड़ी है और इन सबकी भी होगी, और और व्यूज जो व्यूअर्स हैं हमारे उस पार टेलीविजन स्क्रीन पे देख रहे हैं, जो करोड़ों दर्शक news18 के माध्यम से आपको देखेंगे, उनकी भी होगी ये समस्या कि आजकल रील का जमाना है, हर आदमी वो 40-50 सेकंड में सब कुछ कर लेना चाहता है। वो 40-50 सेकंड में गौतम गंभीर बनना चाहता है, वो 40-50 सेकंड में अक्षय कुमार बनना चाहता है। ऐसे कैसे हो जाएगा?
अमीश जी, आप बहुत गलत व्यक्ति से सवाल पूछे, क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में आज तक कोई रील नहीं बनाई।
कभी रील नहीं बनाई आपने?
आप जाके देख सकते हैं, आए, आप जाके देख सकते हैं जो भी मेरे सोशल मीडिया अकाउंट है कि अगर मैंने एक भी रील बनाई हो, मुझे रील बनानी आती ही नहीं है जेन्युइनली, आप देख सकते हैं।
हो सकता है कोई डिमांड करता है रील बनाने की। आप
इसमें कोई ना मैंने आज तक डांस किया
डांस करना आता है आपको वैसे? नहीं, वैसे घर पे तो करा होगा मतलब।
ना, इनफैक्ट मेरी बेटियां मुझसे बोलती हैं कि आप डांस कर सकते हो, मैंने कहा नहीं, मैंने ना डांस किया ना रील बनाई। आप देख लो, मतलब जो भी मेरा अकाउंट होगा आप जाके इंस्टाग्राम पे या जहाँ पर भी कोई भी खोल सकते।
जी। तो जो रील बनाते हैं उनके लिए क्या करते हैं? मतलब मैं ये बोल रहा हूँ, ये तो यंग है, हम तो कई स्टार्स को देखते हैं, कई क्रिकेटर्स को देखते हैं जो रील से ही अपना जीवन चला रहे हैं।
देखिए, मैंने जैसे बोला था, मैंने बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज दे दी है। आप सोशल मीडिया पे रहिए, आप मेरी बात मत सुनिए कि मैं क्या चाहता हूँ। आप किस तरीके से सोशल मीडिया को देखते हैं वो ज़रूरी है, क्योंकि एडिक्शन किसी भी चीज़ की बहुत बुरी है, चाहे वो एडिक्शन किसी भी चीज़ की।
चलिए अब मैं एक ऐसे सवाल पर आता हूं जो शायद आपसे कई बार ऑफ द रिकॉर्ड पूछा गया होगा, लेकिन पहली बार ये ऑन रिकॉर्ड मैं पूछ रहा हूं आपसे। एक मई की रात, जगह थी लखनऊ का इकाना स्टेडियम, आईपीएल मैच था, लखनऊ सुपर जायंट्स और आरसीबी का। उस मैच के बाद ऐसा क्या हुआ था कि उसकी चर्चा अभी तक और शायद कितने और महीनों तक होती रहेगी?
देखिए, मेरी क्रिकेट फील्ड में बहुत लड़ाइयाँ हुई हैं, ऐसा नहीं है कि पहले लड़ाइयाँ नहीं हुई हैं, लेकिन मैंने हमेशा उस लड़ाई को या आर्ग्यूमेंट को क्रिकेट फील्ड तक ही सीमित रखा है। दो लोगों के बीच में आर्ग्यूमेंट हुआ और वो क्रिकेट फील्ड तक ही रहना चाहिए, उसके बाहर नहीं जाना चाहिए। बहुत लोगों ने बहुत चीज़ें बोली, बहुत लोगों ने टीआरपी के लिए बहुत चीज़ें डिमांड भी करी कि आप इंटरव्यू कर लीजिए, आप क्लैरिफाई कर लीजिए। जो चीज़ दो व्यक्तियों के बीच में हुई है उसको क्लैरिफाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, और वो क्रिकेट के फील्ड में हुई है, मैदान के बीच में हुई है, ऑफ द फील्ड नहीं हुई। शायद अगर ऑफ द फील्ड हुई होती या बाहर हुई होती तो उसको आप लड़ाई कहते हैं। हीट ऑफ द मोमेंट दो दो व्यक्ति अपनी टीम के लिए रिस्पेक्टिवली जीतना चाहते हैं और दोनों के पास राइट है जीतने का।
लेकिन अगर आप बताना चाहें हुआ क्या था उस रात?
देखिए, मैं सिर्फ इसको इतना एलाबोरेट करूंगा और इससे ज़्यादा नहीं करूंगा कि जो मैंने किया वो मैं इसको बिल्कुल एंडोर्स करता हूं, क्योंकि मैं उस व्यक्ति के लिए करा था जो उस मैच में बिल्कुल ठीक था। अगर मुझे लगता था कि नवीन उल हक ने कुछ गलत नहीं किया था तो वो मेरा फ़र्ज़ बनता था कि उस व्यक्ति के साथ खड़ा होना, और वो मैं आखिरी दम तक खड़ा होऊंगा, चाहे वो नवीन उल हक हो, चाहे यहाँ पर आप में से कोई भी होगा। अगर मुझे लगता है कि आप ठीक हो तो मैं आपके साथ खड़ा होऊंगा, और यही मुझे सिखाया गया है और ये मैं हमेशा करूँगा।
जी,
और इसी तरीके से मैं अपनी ज़िंदगी जीता हूँ। बहुत लोगों ने बहुत चीज़ें बोली कि नवीन उल हक को सपोर्ट कर रहे हैं, अपने प्लेयर को सपोर्ट नहीं कर रहे। कोई मेरा और दूसरे का प्लेयर नहीं था। अगर मेरी टीम का प्लेयर भी गलत होता है तो मैं उसके साथ कभी भी नहीं खड़ा होता। अगर वो मेरी, अगर मुझे लगता था कि वो ठीक थे तो मेरा पूरा फ़र्ज़ बनता था, बिल्कुल।
आपने एक स्टैंड लिया।
और मैं हमेशा अपनी ज़िंदगी इसी तरीके से जीता हूँ और जीता रहूँगा।
लेकिन लेकिन आज के दौर में लोग स्टैंड लेने से डरते हैं। और मैं एक सवाल आपसे ये पूछना चाहता हूं, और ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि इस पर बहुत सारी चर्चाएं हुई, बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ लिखा, बहुत सारे लोगों ने मीडिया में भी बहुत कुछ बोला। मैं डिटेलिंग पे नहीं आऊंगा, लेकिन Virat Kohli और गौतम गंभीर का रिश्ता क्या है? क्योंकि इस रिश्ते में हमने मिठास भी बहुत देखी है एक टाइम पर। आपने अपना मैन ऑफ द मैच दे दिया था Virat Kohli को।
देखिए,
ये सही बात है, शायद आपको पता ना पता हो, लेकिन Virat Kohli को अपना man of the match Gautam Gambhir ने दिया था। लोग कह रहे देखा हुआ है हमने।
देखिए मैं नॉर्मली अपने रिश्ते एक्सप्लेन नहीं करता। ये सवाल मुझसे ना MS Dhoni के लिए भी पूछा जाता था कि आपका और MS Dhoni का क्या रिश्ता है। जो रिश्ता मेरा MS Dhoni का है वही रिश्ता मेरा और Virat Kohli का है। मेरे को मेरी लड़ाई Virat Kohli या MS Dhoni या एक्स वाई जेड किसी खिलाड़ी से पर्सनल नहीं है। लड़ाई सिर्फ मैदान के बीच की है। वो भी जीतना चाहते हैं और मैं भी जीतना चाहता हूँ, और वो लड़ाई मैदान तक ही रहनी चाहिए। मैं आज भी उन सारे खिलाड़ियों की इज्जत करता हूँ जिनके साथ मैं खेला हूँ, चाहे वो एक मैच खेले हों चाहे वो सौ मैच खेले हों, क्योंकि अपने देश के लिए एक मैच खेलना मुझे पता है कि कितनी मेहनत लगती है। जब आप अपने देश 140 करोड़ देशवासियों को रिप्रेजेंट करते हो तो उसका सम्मान, उसकी इज्जत करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं हर उस खिलाड़ी का सम्मान करता हूँ और करता रहूँगा जिन्होंने, जिनके साथ मैं खेला हूँ, जिन्होंने देश के लिए नाम रोशन किया है।
जी, आप दोनों ही महान खिलाड़ी हैं और मैं आपकी बात की रिस्पेक्ट करता हूं कि आपने बोला जो फील्ड पे हुआ मैं उसके ऊपर नहीं बोलूंगा, मैं उस बात की रिस्पेक्ट करता हूं। लेकिन आ, क्योंकि आ, अब मैं फील्ड की बात नहीं करता, ऑफ फील्ड की बात करता हूं। एक बात बताइए, आप लोग वर्ल्ड कप खेलते थे, युवराज सिंह, मोहम्मद कैफ, Virat Kohli, सचिन तेंदुलकर, मतलब वो नाम जो कि भारतीय क्रिकेट के मतलब बुलंद सितारे हैं, गौतम गंभीर, मतलब तो कभी खाने को लेकर कोई चर्चा होती थी कि हमने सुना कि युवराज सिंह खाने का ऑर्डर अपने हिसाब से करते थे, मतलब कुछ अगर आप बताना चाहें तो।
नहीं नहीं, मैं भी बहुत 2007 में ये वीरेंद्र सहवाग ने ऑन रिकॉर्ड बोला है कि एक महीने हम साउथ अफ्रीका थे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए, और शायद एक महीने मैंने और सहवाग ने इकट्ठे लंच और डिनर किया था, और हमने एक ही ऑर्डर किया, सेम खाना।
एक महीना एक ही खाना,
अब वो जब भी मैंने रूम सर्विस ऑर्डर किया, मैंने एक ही खाना ऑर्डर किया, कॉर्न पालक और दाल मखनी, दैट्स इट. ये मैंने 20 दिन सेम लंच और डिनर किए, 20 दिन।
बीस दिन, तो बोर नहीं होते थे आप खा खा के?
मैं नहीं बोर होता था, वो बोर हो जाते थे,
वो तो वो बोलते नहीं थे कुछ और मंगवा दो भाई आज?
बोलते थे, लेकिन वो एक, क्योंकि मेरे को वो पसंद था इसलिए मैं मंगवाता था, क्योंकि वो मेरे रूम में ही आके खाते थे।
अच्छा, इसके अलावा इरफान पठान भी हैं, युवराज सिंह भी है, तो ज्यादा खाने का शौकीन कौन था, घूमने का शौकीन कौन था, पार्टी का शौकीन कौन था?
इरफान पट, इरफान पठान बहुत खाने के शौकीन है, अभी भी शौकीन है। इनफैक्ट अब ज़्यादा शौकीन होंगे क्योंकि मैं उनके साथ कई बार कमेंट्री करता हूँ, तो वो कमेंट्री स्टूडियो में भी वो खाना मंगवाते हैं बाहर से, वो केक्स मंगवाते हैं, पेस्ट्री मंगवाते हैं, तो इरफान पठान को बहुत शौक है खाने का।
मैंने सुना है वो एक दिन बिरयानी खा रहे थे और क्रिकेट मैच था, बॉलिंग करनी थी, शायद सचिन तेंदुलकर ने उनको काफी घूर के देखा कि इतना तुम कैसे खा रहे हो।
नहीं, वो खा सकते थे और उसके बाद उसी तरीके से गेंदबाजी भी कर सकते थे।
<laughs> जी, चलिए आगे आ, आगे बढ़ते हैं। और पार्टी का शौकीन कौन था, वो सवाल का जवाब नहीं दिया आपने।
देखिए, मैं नहीं था,
था कौन वो बताइए।
युवराज, युवराज सिंह था, हरभजन सिंह था, ज़हीर खान, बहुत बहुत खिलाड़ी है, ऐसे नहीं है कि एक दो, बट युवराज सिंह की उस तरीके की पर्सनालिटी थी, लेकिन कमाल के खिलाड़ी भी थे। युवराज सिंह मुझे लगता है हिंदुस्तान की क्रिकेट के फिर अगेन अंडररेटेड इसलिए कहूँगा क्योंकि मीडिया ने उतनी उनकी तारीफ़ नहीं करी जितनी बाकियों की करी। शायद दो वर्ल्ड कप अगर किसी ने जिताए हों वो युवराज सिंह थे। मुझे लगता है कि वाइट बॉल क्रिकेट के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज हिंदुस्तान की हिस्ट्री में अगर कोई हुए हैं तो वो युवराज सिंह हुए हैं।
बहुत बड़ी बात आप कह रहे हैं। और एक और बात, क्योंकि युवराज सिंह की बात चली है तो दूर तक जाएगी, और युवराज सिंह को कैंसर हो गया था लेकिन वो तब भी खेलते रहे थे, इसलिए युवराज सिंह के लिए तालियां इस मंच से बनती है, क्योंकि कैंसर होने के बाद वो व्यक्ति खेलता रहा।
और मैंने मैं युवराज, मैंने युवराज सिंह के साथ अंडर 16 से लेके इंडिया तक खेला हूँ।
आपने आपने वो देखा होगा, खून की उल्टी आई थी उनको
अंडर 16 वो पंजाब के लिए खेलते थे, मैं दिल्ली के लिए खेलता था, वो अंडर 19 इकट्ठे खेले, फिर रणजी ट्रॉफी अगेंस्ट खेले। मैंने उससे ज़्यादा टैलेंटेड खिलाड़ी आज तक, मुझे नहीं पता आगे क्या होगा, आज तक अभी तक हिंदुस्तान में पैदा होता हुआ नहीं देखा। बहुत अनफॉर्चुनेट थे कि वो सौ टेस्ट मैच नहीं खेल पाए, क्योंकि वो उस एरा में खेला था जब वीरेंद्र सहवाग, मैं, राहुल राहुल द्राविड़, सचिन तेंदुलकर, वीवीएस लक्ष्मण, सौरव सौरव गांगुली थे और MS Dhoni थे उस टेस्ट टीम में। युवराज सिंह को मिडिल ऑर्डर में उतनी जगह मिली नहीं, नहीं तो युवराज सिंह ऐसे खिलाड़ी थे कि शायद कितने ही रिकॉर्ड वो तोड़ते वो खुद नहीं जानते। और आपने जहाँ तक सवाल किया, मैंने वो देखा था किस तरीके से वो सफ़र कर रहे थे 2011 में, उसके बावजूद जिस तरीके की उनकी परफॉर्मेंस रही है।
वर्ल्ड कप में।
वो हमेशा ही कहते हैं कि मैंने वर्ल्ड कप जिताया, लेकिन मेरा मानना यह था कि हमारे को अगर वर्ल्ड तक, वर्ल्ड कप तक, फाइनल तक अगर कोई लेके आया, चाहे वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो या वो 2011 का वर्ल्ड कप हो, तो युवराज सिंह दोनों टूर्नामेंट में शायद मैन ऑफ the tournament थे वो। एग्जैक्टली मुझे पता नहीं, लेकिन फिर अनफॉर्चुनेट है कि हम बात करते हैं जब 2007 वर्ल्ड कप की तो किस युवराज सिंह का नाम नहीं लेते, हम 2011 की बात करते हैं वर्ल्ड कप की तो हम युवराज सिंह का नाम नहीं लेते।
जी जी जी,
क्यों नहीं लेते? ये सिर्फ सिर्फ और सिर्फ मार्केटिंग, पीआर और सिर्फ एक इंडिविजुअल को बाकियों से बड़ा दिखाना और बाकियों को छोटा दिखाना।
मार्केटिंग का खेल है,
तो अंडररेटेड कोई नहीं होता, अंडररेटेड सिर्फ पीआर और मार्केटिंग।
किसको बड़ा दिखाने का प्रयास होता है?
ये आपको भी पता है कि आप, आपको पता ही है कि 2007 और 11 वर्ल्ड कप किसने जिताया।
जी,
हम सबको बार-बार ये बोला गया, कोई एक इंडिविजुअल ने नहीं जिताया, पूरी टीम ने जिताया और पूरी टीम ही जिताती है। कोई बड़ा टूर्नामेंट एक व्यक्ति नहीं जिता पाता। अगर जिता पाता तो आज भारत शायद 5 या 10 वर्ल्ड कप जीत चुका होता।
एक बात तो ये भी कही जाती है, मैं आऊँगा इस विषय पर कि दो हज़ार उन्नीस सौ तिरासी में जो हम वर्ल्ड कप जीते उसमें कपिल देव और मोहिंदर अमरनाथ का बहुत बड़ा रोल था।
कितने लोग बात करते हैं मोहिंदर अमरनाथ की, आप बताइए।
नहीं, पर हम सब जानते हैं, हमने पढ़ा है।
आप जानते हैं, इनमें से एक भी व्यक्ति से पूछिए कि मोहिंदर अमरनाथ की आपने कितनी बार तस्वीर देखी है, मोहिंदर अमरनाथ जी की क्या परफॉर्मेंस थी वर्ल्ड कप फाइनल में? आपने सिर्फ ट्रॉफी ट्रॉफी उठाते हुए देखा है ना कपिल देव जी को, और सेमीफाइनल में man of the match Mohinder Amarnath ji थे, फाइनल में man of the match Mohinder Amarnath ji थे।
कोई कुछ कहना चाहेगा? जी
आप में से किसी को पता है कि फाइनल में man of the match Mohinder Amarnath ji थे? ये प्रॉब्लम है, क्योंकि आज तक सिर्फ एक ही तस्वीर दिखाई जाती है 1983 की कि कपिल देव जी वो ट्रॉफी उठा रहे हैं। मोहिंदर अमरनाथ जी की भी दिखा दीजिए, दोनों सेमीफाइनल और फाइनल में मैन ऑफ द मैच थे। ये
नहीं, आज इस माध्यम से हम तस्वीर भी दिखा रहे हैं मोहिंदर अमरनाथ और कपिल देव की। और मैं ऑन रिकॉर्ड कहना चाहता हूं, दो उन्नीस सौ तिरासी में कपिल देव और मोहिंदर नाथ थे, तो 2011 में सचिन तेंदुलकर और गौतम गंभीर थे और युवराज सिंह थे, ये लोग थे, सब थे।
नहीं, सब थे।
आजकल कुछ क्रिकेटर्स विज्ञापन में पान मसाले की ऐड कर रहे हैं, पान मसाला बेच रहे हैं, इसमें सीनियर खिलाड़ी भी हैं, इसमें आपके साथ खेले हुए खिलाड़ी भी हैं। क्यों ऐसी आवश्यकता क्यों पड़ गई?
डिस्गस्टिंग एंड डिसअपॉइंटिंग, सिर्फ दो वर्ड कहना चाहूँगा।
आप कह रहे हैं डिस्कस्टिंग एंड डिसअपॉइंटिंग, क्यों?
यस, डिस्गस्टिंग इसलिए क्योंकि मैंने अपने जीवन में कभी ये नहीं सोचा था कि कोई खिलाड़ी एक पान मसाला की आर्ट करेगा और डिसअपॉइंटिंग इसलिए क्योंकि मैं बार बार एक ही चीज़ कहता हूँ और कहता रहूँगा कि अपने रोल मॉडल बहुत सोच समझ के चुनना। नाम ज़रूरी नहीं है, काम ज़रूरी है। कोई भी हो, आप अपने नाम से नहीं पहचाने जाते, आप अपने कामों से पहचाने जाते हैं। करोड़ों युवाओं को देख रहे होंगे और पैसा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप किसी पान मसाले की आर्ट करेंगे। बहुत और तरीके हैं पैसा कमाने के। और शायद अगर थोड़ा पैसा छोड़ना भी पड़े, क्योंकि आप बहुत युवाओं के रोल मॉडल हैं, तो छोड़ने की हिम्मत होनी चाहिए। और मैं अपने आप को कोई उस शैली में नहीं लेके जाना चाहता। 2018 में जब मैंने स्टेप डाउन किया था दिल्ली कैपिटल्स की कैप्टनसी से, तो मैंने तीन करोड़ रुपए छोड़े थे और वो तीन करोड़ रुपए मैं ले सकता था, लेकिन मैंने इसलिए छोड़े थे क्योंकि मैं हमेशा ये मानता हूँ I should only get what I deserve, not what I want. आप पान मसाला की आर्ट कर रहे हैं। अमीश जी आप बताइए, अक्षय कुमार ने आर्ट करी, फिल्म स्टार आर्ट करते हैं तो हम इतना उनके बारे में उनको क्रिटिसाइज करते हैं।
उन्होंने अपोलोजाइज किया था उसे। जी,
किसकी अपॉलोजी आई है अभी तक?
शायद ये सुनने के बाद आए।
किसने किसने इस बारे में बात करी? आप बताइए, आप इतना बड़ा न्यूज़ चैनल लगाते हैं, बताइए एक खिलाड़ी ने बात करी? और आप दे और आप देशभक्त आप देशभक्ति की बात करते हैं, आप नेशनलिज्म की बात करते हैं, आप इंडिया फर्स्ट की बात करते हैं, आप देश को महान बोलते हैं, आप भी तो करोड़ों लाखों बच्चों की रोल मॉडल हैं।
क्यों नहीं बात करते लोग, क्यों?
क्या सीख रहे होंगे वो बच्चे? कल अगर 21 साल का बच्चा या 22 साल का बच्चा या फिर कोई युवा खिलाड़ी पान मसाले की आर्ट करने लग जाए, क्या किसी में दम होगा उसको मना करने का? वो भी तो कल उठ के ये कह सकता है कि आप भी तो करते थे, आपने भी तो उस आपने भी तो करा था, तो आप क्या ट्रेंड सेट कर रहे हैं?
वो दो लेजेंड्स कर रहे हैं।
छोड़ने की हिम्मत,
तो आपके तो दोस्त हैं, फोन उठा के नहीं बोल सकते कि क्यों करा आपने
देखिए वो बहुत पर्सनल है, वो बहुत पर्सनल डिसीजन है। और एक व्यक्ति की सबसे बड़ी शक्ति होती है छोड़ने की हिम्मत। क्या आप में वो शक्ति है कि आप कोई चीज़ छोड़ सकें? लेना तो सब कुछ हर चीज़ चाहता है, शायद मैं भी चाहता हूँ कि मुझे सब कुछ मिल जाए, लेकिन बहुत कम ऐसे व्यक्ति होते हैं जो छोड़ने की हिम्मत रखें। सचिन तेंदुलकर जी ने बोला ना कि उनको कितने 20 करोड़ या 30 करोड़ रुपए ऑफर हुए थे, लेकिन उन्होंने अपने फादर को प्रॉमिस किया था कि मैं कभी भी गुटके की या फिर कभी भी पान मसाले की आड़ नहीं करूंगा।
पान मसाले।
20 करोड़ रुपए छोड़े ना, तभी वो रोल मॉडल हैं। और वो रोल ऐसे ही रोल मॉडल्स चाहिए।
वाकई ये जो विषय है ये बड़ा इंपॉर्टेंट था, इसीलिए मैंने इस पर आपसे बात
और आपने बहुत अच्छा, क्योंकि मेरे को नहीं लगता कि कोई और मीडिया ने कभी भी ये इस बारे में किसी से कोई सवाल पूछा होगा।
ये नहीं, क्योंकि ये सवाल इसलिए पूछना जरूरी है कि ये जो क्रिकेटर्स हैं ये भारत में एक बड़े रोल मॉडल्स होते हैं। आ, लोग नेताओं से ज्यादा, एक्टर से ज्यादा इन पे भरोसा करते हैं।
और और आप कभी मौका मिले आपको इंटरव्यू करने का तो आप उनसे भी ये सवाल पूछना।
बिल्कुल मैं पूछूंगा, मेरे को मौका मिलेगा तो मैं ज़रूर सवाल पूछूंगा, और वो वो दोनों भी लेजेंड है और मुझे उम्मीद है कि वो निश्चित तौर पर वो भी इसको सुनेंगे। लेकिन अगला सवाल जो मेरा वो है ये कि हम आ, क्रिकेट को लेकर बहुत सारी बातें करते हैं, लेकिन एक खिलाड़ी के तौर पर क्या आपको लगता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में मैच होना चाहिए? What you have to say on this?
नहीं होना, देखिए नहीं होना चाहिए जब तक, और इसके बारे में मेरे को बहुत क्रिटिसाइज़ किया गया है और मैं हमेशा मानता हूं कि कोई क्रिकेट मैच, कोई भी इवेंट हमारे जवानों की ज़िंदगी से बड़ा नहीं है, कोई भी, कोई भी इवेंट। और ये रियलिटी है, किसी तरीके का इवेंट, चाहे वो,
आपने जैसे ही बोला उधर से भारत माता की जय के नारे आ गए, यही पब्लिक सेंटिमेंट है।
देखिए आप भारत माता की जय की जगह अगर आप भारत माता को जय करेंगे ना, आपको भारत माता की जय बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। भारत माता को जय करना मतलब यहाँ पर लड़कियाँ भी बैठी हैं, जो यहाँ पर लड़के बैठे हैं, अगर आप इनकी इज्जत करना सीखेंगे वो असली भारत माता को जय होगी। तो
जी।
इंडिया पाकिस्तान का मैच या फिर कोई भी स्पोर्टिंग इवेंट इसलिए नहीं होना चाहिए जब तक ये क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म ख़त्म नहीं होता। और फिर आप मुझसे अगला सवाल ये पूछेंगे कि क्या पाकिस्तान को इंडिया से वर्ल्ड कप खेलना चाहिए? देखिए, वर्ल्ड कप और बायलैटरल में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। बायलैटरल दो देशों के बोर्ड डिसाइड करते हैं और बहुत बार, बहुत बार अभी जब भारत, अगर पाकिस्तान इंडिया आती है वर्ल्ड कप खेलने के लिए तो फिर ये बोला जाएगा कि देखिए जी आ, फिर से भारत खेलना शुरू हो गया। वर्ल्ड कप और आईसीसी इवेंट्स आईसीसी कंट्रोल करता है, बायलैटरल सीरीज दो बोर्ड्स कंट्रोल करते हैं। तो जहां बीसीसीआई का सवाल है, बीसीसीआई ने अपना स्टैंड बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि बायलैटरल टूर्नामेंट्स नहीं होंगे। आईसीसी इवेंट्स में बीसीसीआई का किसी तरीके का कोई रोल नहीं होता। तो जब ये सोशल मीडिया पे या बाकी जगहों पे बोला जाता है ना कि देखिए फिर भारत ने खेलना शुरू कर दिया, या फिर आ, एक व्यक्ति ने ये बोला था कि नहीं होना चाहिए, वो वहाँ पर कमेंट्री कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी ये है कि आईसीसी में किसी का कंट्रोल नहीं होता।
लेकिन ये पीसीबी बार बार धमकी क्यों देता है, अगर आप नहीं आओगे तो हम भी नहीं आएंगे?
उनकी मर्जी है।
पीसीबी की हैसियत कै, कैसी है वैसे?
देखिए, मैं पीसीबी के बारे में नहीं जानता और अल्टीमेटली अगर किसी से भी आप सवाल पूछेंगे तो सिर्फ भारत ने नहीं बोला, इनफैक्ट श्रीलंका ने मना कर दिया, अफगानिस्तान ने मना कर दिया कि हम भारत के साथ हैं। अगर आप न्यूट्रल वेन्यू पे खेलना चाहते हैं तो हम न्यूट्रल वेन्यू पे खेलने के लिए राज़ी हैं।
एक सवाल, एक सवाल, पाकिस्तान की टीम आपको बहुत मिस करती है, वो कहती है कि अब गौतम गंभीर नहीं खेलते हमारे साथ।
नहीं ऐसे नहीं, नहीं ऐसे
ऐसा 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 क्यों है?
और भारत की टीम भी आपको मिस करती है। अभी इरफान पठान की हमने वो बाइट चलाई जिसमें उन्होंने बोला उन्होंने बोला कि जब भी पाकिस्तान के खिलाफ मैच मैच होता था हम तो गौतम गंभीर को खुला छोड़ देते।
नहीं, मैं ये भी ये झूठ है, मुझसे ज़्यादा लड़ाई तो वो लड़ते थे, क्योंकि दिखाई दिखाई मेरी लड़ाई जाती थी क्योंकि टीआरपी ज़्यादा मिलती थी।
जी।
मुझसे ज़्यादा लड़ाइयाँ तो इरफान पठान ने लड़ी हैं।
अच्छा, आप बोलते क्या थे उनको, मतलब अगर बताना चाहे?
और ये सच, आप इरफान पठान को किसी दिन शो पे बुलाना,
अच्छा, सबसे ज्यादा लड़ाई तो अफरीदी से हुई आपकी, शाहिद अफरीदी से।
अफरीदी से हुई लड़ाई, लेकिन इरफान पठान की तो मुझे लगता है पाँच या छः खिलाड़ियों से हो रखी है लड़ाई, लेकिन वो दिखाई नहीं जाती थी। मेरी लड़ाइयाँ दिखाई जाती है, वही फ़र्क है सिर्फ।
अच्छा, एक बार आपको मतलब बोला जाता था कि पाकिस्तान के मैच में आप एंग्री मैन बन जाते हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने इनफैक्ट मेरी शेन वॉटसन से भी लड़ाई हुई है, शेन वॉटसन से भी, और इनफैक्ट शेन वॉटसन की लड़ाई के बाद तो मैं मैन ऑफ द सीरीज़ मैंने खोई थी अपनी, मैन ऑफ द सीरीज़ खोई मैं।
नहीं, वो पता है मुझे। तो गुस्सा नाक पर रहता है आपकी।
नहीं, ऐसा ऐसा गुस्सा नाक पे नहीं रहता कि आप जीतने के लिए खेलते हैं, और जीतने के बाद कभी मेरी ऑफ द फील्ड किसी से लड़ाई नहीं हुई।
देखिए, शेन वॉटसन की लड़ाई की उतनी चर्चा नहीं होती जितनी पाकिस्तान कहते हैं एक गंभीर काफी है पाकिस्तान के लिए।
हाँ, क्योंकि क्योंकि मीडिया क्योंकि मीडिया को टीआरपी मिलती है ना उससे।
अभी अभी भी दुनिया के किसी कोने में भारत और पाकिस्तान का मैच हो तो एक पोस्टर, चार पोस्टर में जरूर दिख जाते हैं जिसमें कहते हैं एक गंभीर काफी है।
देखिए मीडिया मीडिया
ऐसा बोलते क्या थे आप? ये आप लोग भी जानना चाहेंगे ना।
देखिए मीडिया को टीआरपी मिलती है और कोई कारण नहीं है।
अब मैं बॉलीवुड और क्रिकेट पर आता हूं। हमने बॉलीवुड और क्रिकेट की बड़ी जोड़ी देखी है, मंसूर अली खान, शर्मिला टैगोर, हरभजन सिंह, गीता बसरा, Virat Kohli, अनुष्का शर्मा, के एल राहुल आज के युग में और अथिया शेट्टी। इसको आप कैसे मानते हैं और क्या आपका झुकाव कभी बॉलीवुड के साथ नहीं रहा?
नहीं, मैं बहुत खुश हूँ अपनी ज़िंदगी में। और दूसरी चीज़ ये, देखिए बहुत पर्सनल, अल्टीमेटली ये बहुत पर्सनल डिसीजंस हैं, और देखिए जो जिन भी लोगों का आपने नाम लिया सब खुश रहने चाहिए। मेरी यही भगवान से प्रार्थना है कि वो खुश रहें, और अगर वो खुश हैं उससे बेहतर कोई भी चीज़ नहीं हो सकती।
तो कभी आपका झुकाव नहीं रहा कभी बॉलीवुड से? कभी आप जाते हो आते हो कुछ?
देखिए, ना मैं पार्टी करता
जी,
ना मैंने आज तक अल्कोहल टेस्ट करी, ना मैंने आज तक सिगरेट को छुआ, ना मैंने आज तक चाय पी, ना मैंने आज तक कॉफ़ी पी।
चाय कॉफी भी नहीं पीते आप?
आप पूछ सकते हैं किसी से।
तो क्या पीते हैं फिर आप?
पानी।
पानी।
और ये आप ये आप किसी भी खिलाड़ी से भी पूछ सकते हैं कि उन्होंने कभी ना मैंने चाय टेस्ट करी ना कॉफ़ी। तो जब मेरे को कोई इस तरीके का कोई शौक़ ही नहीं था, तभी मैंने आपको बोला मैं बहुत खुश हूँ अपनी ज़िंदगी में, क्योंकि मेरे पास बहुत अच्छी फैमिली है, दो बच्ची हैं, मेरी वाइफ, मेरे मदर फादर। खुश रहना बहुत ज़रूरी है।
रील आप बनाते नहीं, चाय आप पीते नहीं, कॉफी आप पीते नहीं, पार्टी आप करते नहीं, ये हाँ, ये बहुत बोरिंग है आप कह रहे हैं।
बहुत बोरिंग हूँ मैं, बहुत बोरिंग हूँ मैं, बहुत बोरिंग हूँ मैं।
ये युवाओं को आप बोलेंगे कि एक हफ्ता ये रिजीम फॉलो करना, ये भाग जाएंगे?
जेन्युइनली मैं सीरियसली कह रहा हूँ, आप किसी से भी पूछ सकते हैं, मैं बहुत बोरिंग हूँ।
जी, अब इनसे भी हम सवाल लेंगे, आपसे भी सवाल लेंगे, लेकिन दोबारा राजनीति पर आते हैं, पॉलिटिक्स पे आते हैं। इस देश में नई संसद बनी, आप भी वहां थे, मैं भी वहां था, लेकिन जो पॉलिटिक्स उसको लेके हुई और जिस तरह की पॉलिटिक्स हुई, कांग्रेस से लेके आम आदमी पार्टी तक, अधिकतर ऑपोजिशन ने उसका बॉयकॉट किया। क्या कहना चाहते हैं आप?
देखिए, इसके अलावा उनके पास किसी तरीके की कोई राजनीति रह नहीं गई है बॉयकॉट करने के अलावा। संसद बनाए वो ऐसा तो है नहीं कि आप बॉयकॉट करें तो आप वहाँ पर जाके बैठेंगे नहीं जब सेशन होगा, आप वहाँ पर जाके आर्ग्यू भी करेंगे, आप वहाँ पर जाके एलिगेशंस भी लगाएंगे।
जी।
कोई चीज़ एक देश, देश के लिए इतनी बड़ी चीज़ बन रही है, आप जाके वहाँ पर बैठिए, आप जाके वहाँ पर हिस्सा बनिए इतनी बड़ी सेलिब्रेशन का।
आप बात कर रहे हैं, मैं 2024 की बात करता हूं। 2024 में मोदी वर्सेस ऑल होता हुआ हम देख रहे हैं। अरविंद केजरीवाल से लेकर नीतीश कुमार, राहुल गांधी सब शायद एक मंच पर आएंगे मोदी को हराने के लिए। और जब आप भी सांसद का अगला चुनाव लड़ेंगे तो आपके सामने भी हो सकता है कंबाइंड ऑपोजिशन आए। How do you see it, Modi versus all?
Bring it on, इससे बेहतर क्या चीज़ है, ब्रिंग इट ऑन. इससे ये पता चलता है कि सामने अगर झुंड है और आप अकेले खड़े हो तो वो लड़ाई लड़ने का मज़ा है ना। उस लड़ाई लड़ने का क्या मज़ा है जब आपके साथ 20 लोग खड़े हो और सामने वाला एक हो। जब सामने वाले 20 हो और आप अकेले खड़े हो तो वो लड़ाई में मज़ा है। अगर वो लड़ाई आप जीत सकते हो उससे बेहतर लड़ाई क्या, कोई बात नहीं, पूरे दम से लड़ेंगे, सच्चाई के साथ लड़ेंगे, ईमानदारी के साथ लड़ेंगे और जो काम किए नौ साल में उस तरीके से लड़ेंगे, और इसी को तो लड़ाई कहते हैं।
कहीं वो 20 भारी ना पड़ जाए। जी, मेरा अगला सवाल ये है कि आपके आ, काम की तारीफ आ, जनता हो या फिर क्रिटिक्स हो, वो भी करते हैं पॉलिटिकल काम की तारीफ, लेकिन आप ही की पार्टी के एक विधायक हैं, वो आप पर सवाल उठाते हैं, उन्होंने गृह मंत्री को चिट्ठी लिख दी सीबीआई से जांच कराई जाए,
देखिए, ऐसा नहीं है कि मेरे काम की तारीफ़ क्रिटिक्स भी करते हैं और मेरे काम की तारीफ़, मेरे कामों को क्रिटिसाइज़ भी बहुत लोग करते हैं। मेरे पॉलिटिकल करियर को अभी तक बहुत क्रिटिसाइज़ किया गया और आम आदमी पार्टी तो करेगी, लाजमी है, वो हर तरीके से।
पर बीजेपी का विधायक क्यों कर रहा है?
बीजेपी का विधायक कर रहा है क्योंकि वो बीजेपी के विधायक, मुझे नहीं पता क्या कारण है, क्योंकि वो ऐसे विधायक हैं, आप बिलीव करना कि हम पंद्रह साल बाद नहीं, तेईस, तेईस या चौबीस साल बाद वो सीट जीते थे और वहाँ पर मेरे फादर का पिछले पैंतीस साल से ऑफिस था गांधीनगर, उससे पहले पंद्रह साल वहाँ पर लवली जी विधायक रहे कांग्रेस से, और मैंने 103 बुखार में रोड शो किया था, गली गली गया था, क्योंकि मुझे लगता था कि जहाँ का मैं एमपी हूँ, मेरे फादर का वहाँ पर ऑफिस है पिछले चालीस साल से, वहाँ पर हमारा विधायक होना चाहिए। और ये विधायक आम आदमी पार्टी से आए थे, ऐसा नहीं है कि ये बीजेपी में थे, आम आदमी पार्टी से ये इम्पोर्ट किए गए थे। उसके बावजूद अगर आप अच्छे काम को रोकेंगे, अगर आप गृह मंत्री जी को लेटर लिखेंगे या फिर आप सीबीआई इंक्वायरी करवाएंगे, मुझे किसी कूड़ेघर को अपने नाम करने की ज़रूरत नहीं है। ऊपर वाले ने मुझे इतना दिया है कि मैं बहुत सक्षम हूँ।
अब आखिरी राउंड है और ये जो राउंड है ये तस्वीरों वाला राउंड है। आ, इसमें हम कुछ तस्वीरें दिखाएंगे और आ, पहले राउंड की तस्वीरें आती हैं, पहली तस्वीर आ रही है, अब मुझे पता जी जी जी, पहली राउंड की जो तस्वीर आ रही है, आइए देखते हैं कौन सी है।
सामने है टीवी वो।
राहुल गांधी, क्या कहना चाहते हैं आप इनके बारे में?
देखिए, मैं बहुत ज़्यादा जानता नहीं हूँ, इसलिए मेरे को किसी भी व्यक्ति के बारे में पर्सनली बोलना अच्छा नहीं लगता, लेकिन सिर्फ मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि आप लड़ाई अपनी ज़मीन पर रह के लड़िए, देश से बाहर जाके नहीं, क्योंकि मेरे को यही चीज़ सिखाई गई थी जब हम पहले, मैं मुझे याद है मैं अपने पहले टूर पे इंडिया ए के टूर पे गया था इंग्लैंड, और उस टाइम मैं सत्रह या अठारह साल का था, सत्रह साल का होऊंगा शायद।
जी।
और ये चीज़ बोली गई थी जब मैं फ़्लाइट ले रहा था, शायद वो मेरी पहली या दूसरी फ़्लाइट थी, पहली बार मैं यूके गया था, कि कोई भी आपसे बाहर कोई सवाल पूछे तो हमेशा अपने देश के बारे में अच्छा ही बोलना, अगर आपको क्रिटिसाइज़ करना है तो वापस आके करना।
जी, पॉइंट जी।
और ये मैं जब मैं सत्रह साल का था, आज मैं इकतालीस साल का हूँ, मैं इसलिए नहीं कह रहा, नहीं नहीं, मैं देखिए मैं इसलिए नहीं, वो मेरा अलग प्रोफेशन था, मैं उस टाइम पे क्रिकेटर था, ये नेता हैं।
लेकिन आप तो सत्रह साल में वो समझ गए थे, वो तो पचास से ऊपर हो चुके हैं। आपके बहुत, आप बहुत पसंद करते हैं इनको, अरविंद केजरीवाल,
मेगालोमेनियाक।
ये कहना चाहते हैं आप इनके बारे।
अब मैं इसका मतलब भी समझा देता हूँ, एक लाइन तो बड़ा मुश्किल है।
जी जी जी, एक लाइन में।
मेगालोमेनियाक का मतलब होता है जो अपने से ऊपर किसी और को नहीं देख सकते।
अगली अगली तस्वीर देख लेते हैं किसकी आ रही है। गौतम गंभीर और Virat Kohli, ये ये शायद वही तस्वीर है जिसमें आपने अपना मैन ऑफ द मैच शायद दे दिया था।
Lot of respect what he is done for India,
बहुत शानदार, बहुत शानदार। Shane Watson and Gambhir,
top allrounder.
top allrounder. चलिए अब अगला राउंड है ना, वो गुगली राउंड है। आपकी राय में कोहली और गांगुली में से ज्यादा एग्रेसिव कैप्टन कौन था?
मैं ना ज़्यादा कोहली के अंडर खेला, ना ही मैं गांगुली के अंडर खेला, तो बड़ा मुश्किल है ये सवाल आ, का जवाब देना। आप में से उनके बारे में पूछिए कि मैं सबसे अग्रेसिव कप्तान किसके अंडर खेला था, मैं उसका जवाब शायद दे दूँ।
किसके अंडर?
अनिल कुंबले।
अनिल कुंबले। विपक्ष के लिए बेहतर पीएम उम्मीदवार कौन हो सकता है, राहुल या केजरीवाल?
देखिए, ये तो अपोजिशन ही इसका जवाब दे पाएगा। पहली बात तो ये है कि उनको पहले डिक्लेयर करना बड़ा ज़रूरी है, डिक्लेयर कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे कोई भी नहीं।
आपको क्या लगता है? मैं तो आपकी राय पूछ रहा हूं। कोई भी नहीं। आ, अगला सवाल है, सिसोदिया और मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन में से ज्यादा कट्टर ईमानदार कौन है? गुगली राउंड है, इसका नाम ही गुगली राउंड है।
देखिए, इसके इसका जवाब तो मुझे तिहाड़ में जाना पड़ेगा तभी दे पाऊंगा।
और आपका कोई विचार नहीं है। अगला राउंड जो है वो है गर्ल्स वर्सेस गंभीर, और कुछ लड़कियां हैं वो सवाल पूछना चाहती हैं। क्या सवाल है आप क्या पूछ सकती हैं एक एक करके?
पूछ सकते हैं।
सर मेरा क्वेश्चन है कि आपकी कौन सी फेवरेट एक्ट्रेस है? तीन ऑप्शंस है मेरे पास।
एक्ट्रेस
हाँ जी, तो पहली है दीपिका पादुकोण एंड दूसरी है अ, अनुष्का शर्मा और तीसरी है परिणीति चोपड़ा। तो कौन सी फेवरेट है आपकी?
अब बताइए।
मैंने बहुत ज़्यादा मूवीज़ देखी नहीं, मेरे को एक्चुअली आलिया भट्ट की गंगूबाई काठियावाड़ बहुत अच्छी लगी थी।
आलिया भट्ट, आपने तो कोई चौथा नाम ही दे दिया।
इसलिए मैंने बहुत, I swear मैंने बहुत ज़्यादा मूवीज़ देखी नहीं।
इन, इन, इन तीनों में से परिणीति, दीपिका और अनुष्का में से कोई आप?
अगर मेरे को अगर अभी याद आए तो परिणीति, परिणीति चोपड़ा, because Kesari में उनकी बहुत अच्छी एक्टिंग थी।
जी, एक और सवाल है। जी जी जी, पूछिए, सवाल क्या है?
सर मेरा सवाल आपसे ये है कि जब आपकी वाइफ नताशा मैम आपसे नाराज़ हो जाती हैं तो आप उन्हें कैसे मनाते हैं?
मैं कैसे मनाता हूँ? मैं एक्चुअली मनाता नहीं हूँ, वो अपने आप ठीक हो जाती है। मेरे को मनाने की आदत ही नहीं है ऑनेस्टली, और वो बहुत ज़्यादा नाराज़ होती नहीं है। तो बहुत that's why मैंने जब बोला अमीश जी को कि मैं बहुत खुश हूँ जिस तरीके की मेरी फैमिली है, क्योंकि अगर मेरे को बहुत ज़्यादा मनाना पड़ता नहीं है, टच वुड अभी तक तो यही, आगे कुछ नहीं पता कि ग्यारह साल हो गए हैं, तो I am sure अभी तक इतना कोई ज़्यादा मनाने की ज़रूरत पड़ी नहीं।
जी, कभी गाना वाना भी नहीं गाया उनके लिए आपने?
ना, ना गाया, ना नाचा, ना मनाया।
जी, जब मनाया। चलिए एक और सवाल
सर आपकी शादी में सबसे पहले किसने किसको प्रपोज़ किया था?
आप बताइए।
बड़े आप ये, आप तो मुझे कहते थे कि यार ये ज़्यादा बड़ी बाउंसर्स हैं जो मैं अभी आईपीएल में खेल के आया हूँ।
उससे बड़ी है, बताइए।
नताशा ने।
नताशा ने प्रपोज किया था, आप इनकी वाइफ ने प्रपोज किया था। चलिए, आप लोगों ने कई सारे सवाल पूछे। अब आ, आ, यहाँ पर एक आ, कई लोग हैं जो आ, वो कुछ ख्वाहिश भी रखते हैं। भाई क्या है आपकी ख्वाहिश?
सर हमारी ख्वाहिश है कि हम बचपन से ही क्रिकेट खेलते आ रहे हैं और आपको देख रहे हैं, लेकिन मेरा एक तमन्ना है कि सर मैं गेंद फेंकूँ और आप कोई सिक्स या कोई बाउंड्री मारे।
कहाँ है बैट बताओ।
बाउंड्री मारे स्टूडियो में हमारी लाइट तोड़वाएँगे आप। <laughs> लेकिन मेरी गंभीर साहब आपसे गुजारिश है, बाउंड्री मत मारिएगा, डिफेंस कर दीजिएगा।
मैं डिफेंस कर देता
आइए आइए, बैट और बॉल भी आ गया है, तालियाँ।
वो वो लग
चलिए मैं फील्डर बन जाऊँगा मुझे लगता है।
करो
क्या नाम है आपका? अंकित तिवारी। तो अंकित तिवारी, मैं कमेंटेटर बन जाता हूं।
करो।
तो अंकित तिवारी गौतम गंभीर को बॉल डालने जा रहे हैं।
अब
Let's see what happens. Ankit Tiwari bowling to Gautam Gambhir. What a shot, what a shot and well bowled. Thank you so much, thank you so much Gambhir साहब, आप आए।
अरे मेरी जगह आप कमेंट्री करना, अभी वर्ल्ड कप आने वाला है।
ठीक है, चलिए, मुझे कोई मौका देगा तो मैं जरूर ट्राई करूँगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया गौतम गंभीर हमारे साथ आने के लिए, बात करने के लिए। और तिवारी जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी अच्छी बॉलिंग डाली। मैन ऑफ द मैच हम पे नहीं दे रहे, लेकिन आज का मैन ऑफ द मैच अगर कोई है तो वो गौतम गंभीर है।